Raipur जिले में बगैर मान्यता के स्कूल संचालित करने वाले संचालकों के खिलाफ स्कूली शिक्षा विभाग सख्त हो गया है। इसी कड़ी में जिला शिक्षा अधिकारी ने Shri Chaitanya techno English medium school के दो ब्रांचों में छापेमार कार्रवाई करते हुए एक एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। साथ ही आवेदन कर विभाग से मान्यता लेने की कड़ी हिदायत भी दी है। जिला शिक्षा अधिकारी हिमांशु भारतीय ने राजधानी रायपुर के अमलीडीह और सरोना स्थित Shri Chaitanya techno English medium school में छापेमार कार्रवाई की है। स्कूल के दोनों ही ब्रांचों के संचालकों ने स्कूली शिक्षा विभाग से मान्यता नहीं लिया था। ऐसे में अधिकारियों ने कड़ा रुख अपनाते हुए स्कूल के दोनों ब्रांचों पर एक एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। वहीं स्कूल के छात्रों के भविष्य को देखते हुए मान्यता लेने के लिए विभाग को जल्द से जल्द आवेदन करने की सख्त हिदायत दी है। गौरतलब है कि जिला में कुल 824 प्राइवेट स्कूल को विभाग की ओर से मान्यता दी गई है। इसके बावजूद कई जगहों पर बगैर मान्यता के स्कूल संचालित कर छात्रों के भविष्य से खिलवाड़ किया जा रहा है। ऐसे में जिला शिक्षा अधिकारी ने इस कार्रवाई को लगातार जारी रखने की बात कही है।
तो एक्चुअली जैसा कि जानकारी मिली कि वो कुछ स्कूल्स, दो स्कूल्स जिनकी जानकारी हमको मिली, चैतन्य श्री टेक्नो स्कूल करके, जो अमलीडीह में भी है और सरोना में भी है। वहाँ पे जब हम लोगों ने पाँच की टीम बनाकर एक छापा मारा, उसमें जिला अधिकारियों के साथ साथ ब्लॉक अधिकारी भी थे, ए भी थे, और सब हमने पाया कि वो ऑन ग्राउंड वो इस क्लासें चल रही थी और उसके ध्यान रखते हुए बिना मान्यता प्राप्त स्कूल होने के नाते हम शिक्षा का अधिकार कानून के तहत उस पर हमने एक लाख रुपए का जुर्माना किया है कि तत्काल जमा करें तीन दिन के अंदर। यदि तीन दिन के अंदर नहीं जमा करेंगे तो उनको प्रतिदिन दस हज़ार रुपये के पर डे के हिसाब से उनको फाइन और लगेगा।
ऐसी खबरों में अपडेट रहने के लिए जुड़ रही Swarmayi Times के साथ और मैं थी आपके साथ खुशी सुहेल।